प्रेश द बेल अइकन उन यूजुब आब और नीटूग सी अधार प्रेट получ अगर नहीं रहे िज लूइ गरी अगर है तो फिल्म सिनिमा घरों में रिलीज होगी हलों प्रेंड्स आप देख रहे है राउंड वाल नीज सल्मान खान की मौस्ट एक्षन फिल्म रादे जिसको लेकर सभी फैंस बेसवरी से इंतिजार कर रहे थे ईद को लेकर मगर आकिर कार जो बीच में जो इस बात को लेकर देश में जो महौल बना उसके बाद जहां तक कई सारे फिल्म को पोस्पोन किया गया आप लोग तो जानते ही हैं सूरिय वनसी मूवी पोस्पोन किया गया फास्ट इन फियरस नाइन पोस्पोन किया गया कई सारे बीच में जो रिलीज होने वाली थी सारे फिल्म को पोस्पोन किया गया मगर आखिर काद रादे मूवी को पोस्पोन नहीं किया गया जो इड पर रिलीज होने वाला था फाइनल आप लोग को बता दो कि रादे मूवी भी आप पोस्पोन हो चुका है किस तरह मैं आप लोग को बता दो सरकार के दरब से यह order आया था पहले कि 31 मार्ज तक सारे जगह पे lockdown रहने वाला है जिस बात को लेकर सभी यही उमीद पे थे कि आखिरकार देश का जो इस्तिती है वो ठीक हो जाएगा 31 मार्ज तक मगर मैंने आप लोग को यह जनकारी दिया था कि ऐसा बिलकुल नहीं होने व सारे एक एक जगह पे lockdown हैगा यह तो बात completely आप समझी गए तो अप्रील के महने में अब यह जानते हैं lockdown तक जा चुका है वेल आप लोग को यह भी बता दू कि जहां तक अब अप्रील तक जा चुका है तो यह फिल्म जहां इद पर रिलीज होने वाली है रादे मुवी और सिनेमा घरों में रिलीज नहीं किया जाएगा जियंے तो सबस्तों अप्रील से यह सफंशन है अप्रील से यह जीज को लेकर नियम लागू किया जाएगा कि जहां तक अप्रील से 3 महने तक सारे सिनेमा हौल बैंड रहेगा अगर देस्त का महौल ठीक रहता है तो मरे 3 महन तक completely रहेगा और उसके date भी आगे बर सकता है यहां तो public सुरक्षित नहीं है और public जब सुरक्षित रहेगी तभी तो आगे जाके वही तो movie देखने जाएंगे तो आप से ही रुखो न कहना चाहूंगा कि आप लोग सुरक्षित रहे घर में रहे सेप के साथ रहे और आप लो सल्मान खान के लिए दो लाइन जरू बोलिएगा मिलते हैं अगले अपडेट में जो होने वाला है काफी खास